आपकी संस्था बहुत समय से विनाश होगा विनाश होगा ये कहकर सबको डरा रही है, लेकिन अभी तक तो विनाश हुआ नहीं। इसके विषय में आपका क्या कहना है?
ऐसा है कि विनाश के नाम से हम डराते नहीं हैं, लेकिन लोगों के अंदर एक जागृति जरूर लाते हैं कि जिस प्रकार समय परिवर्तनशील है और इस समय के अंदर देखा जाए तो परिवर्तन के बहुत सारी बातें ऐसी सामने आएंगी कि जिस समय मनुष्य कभी-कभी कंफ्यूज्ड हो जाता है कि क्या करना है। विनाश भले हो ना हो ये बात दूसरी है, लेकिन आज व्यक्ति का अपना भरोसा तो कहीं है नहीं। विनाश खाली एक समय का या एक स्थान का, एक प्रकृति के द्वारा निर्मित चीज का नहीं है, लेकिन विनाश का मतलब है कि कोई भी चीज जब अति में जाती है तो उसका अंत निश्चित है। तो इसी तरह मनुष्य जीवन में भी जो आज मनुष्य बुरे कर्म कर रहा है तो उसका अंत होने का भी समय आ चुका है। और इसीलिए हम प्रैक्टिकल दुनिया के अंदर देखते हैं कि आज मनुष्य जब गलत कर्म करता है तो उसके जीवन में जिस तरह की परीक्षाओं से, परिस्थितियों से उसको गुजरना पड़ता है, उस समय उसे ऐसा महसूस होने लगता है कि अरे ये कैसा समय है। उस समय उसे यही कभी-कभी डर महसूस होता है कि कहीं इसमें हमारा अंत न हो जाए। तो डर, भयभीत होकर के जीना यही स्पष्ट करता है कि ये मृत्यु के बराबर ही है। जीना मरने के बीच में अगर व्यक्ति ऐसे झूल रहा है तो उसको तो यही कहेंगे ना कि आज ये कभी भी कुछ भी हो सकता है, समय निश्चित नहीं है।
जी।
ये समय ऐसा है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, चाहे प्रकृति के द्वारा कुछ भी हो सकता है, चाहे मनुष्य आत्मा द्वारा कुछ भी हो सकता है, चाहे किसी भी तरह से ऐसी परीक्षाएं आएंगी जो कुछ भी हो सकता है।
जी बिल्कुल, अनिश्चितता का समय।
अब जब सुनामी आई थी तो लोगों ने सोचा था क्या, पता भी नहीं चला। आज मनुष्य के पास इतने भौतिक साधन है, लेकिन उसके बावजूद भी एक सेकंड पहले भी किसको पता नहीं चला कि क्या होने वाला है।
जी,
तो सारी दुनिया में कोई एक साथ में विनाश आने वाला है ऐसा नहीं है, लेकिन अलग-अलग स्थान पर अलग-अलग प्रकृति के तत्व निमित्त बनेंगे, कहीं-कहीं व्यक्ति निमित्त बनेंगे कि विनाश को सर्जने के लिए, और जिसके अंदर जैसे होलसेल में एक लोगों के मौत हो जाएंगी, तो विनाश तो हो ही रहा है। दूसरा विश्व युद्ध आरंभ हुआ, उसके बाद कंटिन्यू समय प्रति समय विनाश लीला हमने देखी है और देखते रहते हैं, है कि नहीं? लेकिन जैसे प्रकृति भी संकेत दे रही है कि अब तो सुधरने का वक्त आया है, अब तो जागृत हो जाए हम अपने कर्म के विषय में और बुरे कर्म न करें जिससे प्रकृति भी हमें माफ नहीं करेंगी, आने वाली जनरेशन हमें माफ नहीं करेगी और लोग भी हमें माफ नहीं करेंगे, या कभी-कभी खुद भी खुद को माफ नहीं कर पाएंगे, ऐसी स्थिति आ जाएंगी। तो इसको क्या कहेंगे? तो विनाश के नाम से डरने की बात नहीं है। विनाश से कोई डर नहीं होता है। सोचते कई बार कई लोग सोचते हैं विनाश होगा एक सेकंड में खत्म हो जाएगा, वो डर क्या है। लेकिन आज जब मनुष्य तिल तिल मर रहा है तो ये विनाश नहीं हो रहा है, उसके संस्कारों का विनाश हो रहा है, उसके मूल्यों का विनाश हो रहा है, उसकी पॉजिटिविटी का विनाश हो रहा है। क्या नहीं हो रहा है?
जी।
मनुष्य के अंदर की सारी अच्छाइयों का विनाश हो ही रहा है ना। तो कौन कहता है विनाश नहीं हो रहा है? विनाश हो ही रहा है।